गुड आफ्टरनून दोस्तों, आइए पंचवर्षीय योजना का हम दूसरा पार्ट स्टार्ट करते हैं। तो हम पहली पंचवर्षीय, प्रथम पंचवर्षीय योजना पढ़ चुके थे, आइए हम द्वितीय पंचवर्षीय योजना से शुरू किया जाए। द्वितीय पंचवर्षीय योजना, द्वितीय पंचवर्षीय योजना की समय सीमा अगर आपसे पूछे तो याद रखिएगा इसकी समय सीमा थी 1956 से 61 के बीच, ठीक है। इसमें जो दर था, विकास दर, विकास दर जो था वो कितना रखा गया था, ये लक्ष्य बनाए थे हमने। कुछ भी, कुछ भी करने से पहले लोग लक्ष्य बनाते हैं, तो ऐसे ही समय जो विकास दर था साढ़े चार परसेंट था, लेकिन हमने प्राप्त कितना किया था, गेन कितना किया था, चार दशमलव दो परसेंट। एक तरीके से हम कह सकते हैं ये योजना सफल भी रही है। आइए बात करते हैं और इसका जो आपका लक्ष्य था, उद्देश्य इसका क्या था पूछ लिया जाए तो याद रखिएगा इसका उद्देश्य था उद्योगों का विकास, उद्योगों का विकास इसका लक्ष्य था। यहाँ पे पहले में हमने खेती बाड़ी का विकास किया था और दूसरे में किसका विकास कर रहे हैं, उद्योगों का। तो यहाँ पे कितने उद्योग का विकास और मॉडल कौन सा था पूछा जाता है बहुत बार, इंपॉर्टेंट ये, ये मॉडल कौन सा था तो याद रखिएगा पीसी महा, पीसी महालनोबिस मॉडल, ठीक है। ये बार बार पूछा जाता है कौन सा मॉडल था, तो पीसी महालनोबिस मॉडल था। यहाँ पे तीन, तीन आपकी क्या बनी थी, तीन स्टील कंपनियां बनी थी। कौन कौन, खास बात क्या क्या है इसमें, आइए खास बात की चर्चा करते हैं जो एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। तो सबसे पहले आपको एक ट्रिक देते हैं, राज भीरू दुबे, ये तीन क्या बने थे यहाँ पे, इस आपके स्टील संयंत्र बने थे। रा से हो जाएगा राउरकेला, राउरकेला, और किसकी सहयोग से बने थे, जैसे हो जाएगा जर्मनी के सहयोग से। भी से हो जाएगा भिलाई, किसके सहयोग से बने थे, नाम में छिपा है रूस। दो से हो जाएगा दुर्गापुर, आपका दुर्गापुर किसके सहयोग से बना था, तो याद रखिएगा ब्रिटेन के सहयोग से। राउरकेला ये कहाँ पे है, तो याद रखिएगा अपने उड़ीसा में है। आपके भिलाई की बात करें तो ये छत्तीसगढ़ में है, और दुर्गापुर वाला बात करें तो ये वेस्ट बंगाल में है। तो पहला काम ये हुआ। और आगे बात करते हैं यहाँ पे और क्या हुआ था, तो सबसे बड़ी बात उन्नीस सौ अट्ठावन में क्या बना था, के वी आई सी का क्या हुआ, निर्गठन हुआ था, के वी आई सी, ठीक है, खादी विलेज इंडस्ट्रियल कॉरपोरेशन, मतलब कहने का खादी ग्राम उद्योग बोर्ड की क्या हुआ, गठन हुआ था। पूछा जाए तो बता दीजिएगा। और क्या हुआ था, 2 अक्टूबर 1956 को ही, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ छप्पन नहीं उनसठ, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिला, राजस्थान के नागौर जिला से जिला से किसकी शुरुआत हुई थी? तो राजस्थान के नागौर जिला से शुरू हुआ था अपना पंचायती राज व्यवस्था। पूछा जाए तो बता जी, बत, बतैया पंचायती राज व्यवस्था कहाँ शुरू भइल रहा? तो राजस्थान के नागौर जिला से 2 अक्टूबर पंद्रह सौ उन्नीस सौ उनसठ को। बात समझ में आया? तो ये रहा हमारा पहली द्वितीय पंचवर्षीय योजना। आइए और बात कर लेते हैं तृतीय की। थर्ड योजना कब से कब? 1961 से उन्नीस तक चली थी। तो ये तीसरी पंचवर्षीय योजना है। इसका आपसे पूछे विकास दर कितना था तो याद रखिएगा दो तरीके से बात करेंगे। लक्ष्य कितना बना के रखे थे, प्राप्त कितना बना के रखे थे। तो लक्ष्य हमने पाया पाँच दशमलव छः लक्ष्य बनाए थे और प्राप्ति कितना किया, जस्ट उसका आधा, जस्ट उसका आधा पाया। और ये आधा होने के कारण सबसे असफल योजना, सबसे असफल योजना, सबसे असफल योजना थी। ये बातें आपको याद रखनी है। और बात करें इसकी, इसी योजना की, तो मॉडल क्या था पूछा जाता है, सुखमय चक्रवर्ती मॉडल, सुखमय चक्रवर्ती मॉडल था। ये लाइन आपको याद रखनी है, सुखमय चक्रवर्ती मॉडल इसका मॉडल था। और बात करें इसमें तो याद रखिएगा इसका उद्देश्य क्या था, क्या हम इसको बना के चले थे। पहले में खेती बाड़ी विकास के खेत का, दूसरे में उद्योग बनाए, और तीसरे हमने कहा अब हम आत्मनिर्भर बनेंगे। आत्मनिर्भरता, आत्मनिर्भरता एंड स्वतः स्फूर्तिवान, स्वतः स्फूर्तिमान बनेंगे हम, इसमें ऐसा बात इन्होंने कहा था। बात समझ में आ गया। और बात करते हैं इसमें क्या खास बात थी, पूछ लेता है खास बातें क्या क्या थी। तो आइए खास बातों में बात करें तो सबसे पहली संस्था एक बनी थी बोकारो। बोकारो कहाँ पे है? झारखंड में है, स्टील संयंत्र है। और ये बात करें आप किसके सहयोग से बनी है, तो रूस के सहयोग से बोकारो का क्या हुआ था, निर्माण हुआ था। और यहाँ पे क्या हुआ, आइए बात कर लेते हैं। 1965 में ही एफसीआई का गठन हुआ, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, मतलब भारतीय खाद्य निगम। अरे गौवा उवा में देखत होबा लहटरक लहटर लहटाली लहटाली लेके जातन उठुआ धनमा गहुआ कपरटिया पे, तो वही यह बिकता है। एक मूल्य तैयार किया जाता है, एमएसपी तैयार किया जाता है, न्यूनतम समर्थ मिनिमम स्टॉक प्राइस तैयार किया जाता है, एमएसपी पर क्रय किया जाता है ये किसानों का अनाज। बात समझ में आया। अब कहा कि भैया साहब एमएसपी के तय कराला, तो उन्नीस सौ पैंसठ में एक गठन भइल का कृषि कीमत आयोग का भी क्या हुआ था, गठन हुआ था। कृषि कीमत आयोग का क्या हुआ था, गठन हुआ था 1965 में। लेकिन 1985 में का हो गया हाल, नाम बदल दहली, नाम बदल उठल हाल केकर हो, कृषि कीमत आयोग का नाम हो गया आओ हो देखिला। तो कृषि कीमत आयोग का नाम हो गया C A C P. C A C P का मतलब याद रखिए कस्ट आपका।
कस्टमर आपका हो जाएगा customer on agriculture cost price, ठीक है, कस्टमर नहीं सॉरी देखिएगा याद आ गया, कमीशन, कमीशन, उसके बाद commission on agriculture cost price, ये इसका पूरा नाम था, याद रखिएगा। और बात कर लेते हैं, कमीशन है कस्टमर नहीं। और यहाँ पे एक पॉइंट और बात करें तो कृषि, इसका हिंदी नाम कृषि कीमत व लागत आयोग, कृषि कीमत व लागत आयोग इसका पूरा हिंदी नाम है, ये नया नाम हो गया था। तो ये क्या तय करता है? एमएसपी तय करता है, एमएसपी तय करता है। क्या तय करेगा? एमएसपी तय करता है। और एमएसपी जब ये तय कर देगा तो उसी दाम पे खरीदेगा कौन? भारतीय खाद्य बीमा निगम। ये आपके कोऑपरेटिव पे जाएंगे आप लोग लेके और वहाँ से खरीद लिया जाला। बात समझ में आ गई लो। आइए आगे बात कर लिए, में कुछ और बात भइल रहा तो एमे और का भइल रहा वो देखला। उन्नीस सौ चौंसठ में एक ही स्थापना भइला केकर, आईडीबीआई का। आईडीबीआई की क्या हुई थी? आईडीबीआई की क्या हुई स्थापना? भारतीय औद्योगिक विकास बैंक, इंडियन डेवलप आपका क्या होगा, Indian development bank, sorry industrial development bank of India, industrial development bank of India, ये फुल फॉर्म इसका है, लेकिन ज़रूरी नहीं है। आप ये याद रखिए कि इसकी स्थापना कब हुई थी। और एक थी और भैला का यूटीआई, यूटीआई का मतलब का होला हो यो बता दी, यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया। इतना ज़्यादा फुल फॉर्म में क्या किया जाए, लेकिन हाँ आपको बताया जाएगा जरूर हर चीज़ को कि इसका फुल फॉर्म हो जाएगा industrial development bank of India, इसका हो गया है unit, unit trust of India. ये बातें आपको याद रखनी है। आइए और आगे बात कर लेते हैं। दो बातें यहाँ स्थापना हो गई। और ये योजना आपका तृतीय योजना सफल क्यों, असफल क्यों रही, पूछ ले असफल क्यों रही, तो याद रखिएगा पहली बात तो ये भैला भाई उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन युद्ध हो गया रहा, भारत चीन युद्ध हो गया रहा। उन्नीस सौ आपसे बात करें पैंसठ में भारत पाकिस्तान युद्ध भइल रहा। ये देख के चीन के देख के कि चीन तो विजय हो गया था, पाकिस्तान से हमहू जीत जाब, पाकिस्तान के तो बैंड बज गया रहा। और उन्नीस सौ पैंसठ में का हो गया रहा, अकाल पड़ गया था। और उन्नीस सौ पैंसठ में ही आपके जवाहरलाल नेहरू की क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। तो ये चार रीजन थे जिससे योजना क्या हो गई थी, असफल हो गई थी। आइए, और इसीलिए इसी में जवाहरलाल नेहरू ने नारा दिया था। क्या नारा दिया था? जय जवान जय किसान। जय जवान, क्योंकि अकाल पड़ा और युद्ध भी लड़ा गया तो जय जवान हो गए, और क्या हो गए, जय किसान। अकाल पड़ने से यहाँ पे युद्ध लड़े गए, जवान की युद्ध पड़ी, अकाल पड़ा, किसान की युद्ध पड़ी, नारा दिया गया जय जवान जय किसान का नारा इसमें दिया गया था। आइए आगे बात करते हैं। जब अकाल पड़ गई तो देखिएगा बहुत सारे पैसे पानी उनी में फेंक दिए गए थे भारत में, ऐसी ये नौबत आ गई थी क्योंकि चीन युद्ध पे था, अगर चीन पैसा लेके जाता तो भारतीय पैसे को वैल्यू कीमत गिर जाती। ठीक है, और बात करते हैं योजना अवकाश की। इसी बीच योजना अवकाश भी आया था, क्या क्या था आइए देख लेते हैं। योजना अवकाश की बात कर लेते हैं तो उन्नीस सौ छाछठ से उन्नीस सौ उनहत्तर तक क्या रहा हमारा योजना अवकाश रहा, कोई योजना नहीं बन पाई थी। और इसी बीच में एक ये आपका हरित क्रांति चली थी, हरित क्रांति आई थी। हरित क्रांति का पूरा डिटेल वीडियो आपको हमने क्रांति में पढ़ा दिया है, आप जा कर के वहाँ पढ़ लीजिएगा। ठीक है, आइए बात करते हैं चतुर्थ पंचवर्षीय योजना की। तो ये उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर के बीच में चली है, उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर के बीच में ये योजना चली है। और इसी योजना को क्या कहा जाता है, गाडगिल योजना। गाडगिल योजना भी इसे कहा जाता है फोर्थ वाले को। इसका लक्ष्य क्या था आपसे पूछ ले तो याद रखिएगा स्थिरता के साथ जौन जितना विकास कैल बा ओके पहले धीरे धीरे आगे बढ़ावा, स्थिरता के साथ अपन जौन बा ओके विकास करी, स्थिरता के साथ आर्थिक विकास हमारा क्या था, लक्ष्य था। ये बातें आपको याद रखनी है। और मॉडल कौन था पूछ लेता है तो मॉडल आपको याद रखिएगा अशोक रुद्र मॉडल, अशोक रुद्र मॉडल ये आपको याद रखनी है, अशोक रुद्र मॉडल था। और आपसे पूछे दर कितना रहा भैया, तो प्राप्त हमारा एम रहा पाँच दशमलव पाँच के, एम था, लक्ष्य था, लेकिन प्राप्त कितना हम कर पाए थे, तीन दशमलव तीन परसेंट ही हम प्राप्त कर पाए थे। बात समझ में आया। इसमें और क्या क्या हुआ, तो सबसे पहली बात क्या हुआ था, उन्नीस सौ उनहत्तर में लीड बैंक योजना आई। कहा भाई लीड बैंक योजना का हो, तो लीड बैंक योजना ई हो भैया, लीड बैंक योजना ई है, जैसे मान ला कि कोनो भी कौन, जैसे मान ला ये जिला हो, ये जिला है, इस जिला में कोई एक जिला है, इस जिला में बहुत सारे ब्रांच होंगे, ये एसबीआई का, यो एसबीआई का, यो एसबीआई का, तो जौन बैंक सबसे बड़ा हो एसबीआई के, उस सभी बैंकों को डील करेगा। अगर आपके खाता यहाँ है तो आप यहाँ वाले बैंक एसबीआई से जाकर के पैसा आप निकलवा सकते हैं, लोन ले सकते हैं। माने किसानों को सस्ते दरों पे और सुविधा अनुसार लोन देना, यही इसका एम था। ठीक है, तो लीड बैंक योजना मेन मालिक बनाया गया बैंकों को। और क्या किया गया, और बातें बताया जाए तो हाँ एक पॉइंट और देखा जाए, उन्नीस सौ उनहत्तर में चौदह बैंक का राष्ट्रीयकरण कर दिया गया, चौदह बैंक को सरकारी बना दिया गया, जौने पूंजी पचास करोड़ से का रहल ज़्यादा रहल। यो बात आप याद रखिएगा। और बात कैले, और बात करें श्वेत क्रांति आ गया यही में, श्वेत क्रांति आ गया कब, उन्नीस सौ सत्तर में वर्गीस कुरियन का रहल जनक रहल। और बात करते हैं इसी पे एम आर टी पी लागू किया गया, M R T P, M R T P लागू किया गया उन्नीस सौ उनहत्तर में। का हुई, एकाधिकार प्रतिबंध व्यापार व्यापार व्यवहार व्यवहार, इस पे क्या लगाया गया, प्रतिबंध लगाया गया कि माने एक ऐसा अगर ई न लगल हो तो आज पूरे भारत का पैसा एक माने के पास रहा हो। बात समझ में आई? तो यही नाते M R M R T P उन्नीस सौ उनहत्तर क्या किया गया, लागू किया गया कि एक मने के पास कुल पैसा न रहे, एक आदमी कुल व्यापार ना करे। आज जो है, आज सिस्टम वही चल रहा है। रीजन क्या है देखिएगा, जितनी भी चीज़ प्राइवेट हो रही है खरीद कौन रहा है, बड़े बड़े ने, बड़े बड़े अनिल मुकेश अंबानी और आडवाणी साहब भी खरीद रहे हैं, बाकी लोग तो कोई खरीद नहीं पा रहे। तो पूरे भारत का पैसा किसके पास हो जाएगा, उन्हीं के पास हो जाएगा। तो ये M R M R T P जो था ये उसको रोकता था। बात समझ में आ गया। आइए और बात कर लेते हैं इसी में और क्या आया था। हाँ, परिवार नियोजन कार्यक्रम भी इसी समय चला था। परिवार नियोजन कार्यक्रम, अगर आज ये योजना सफल रही होती परिवार नियोजन की, तो याद रखिएगा आज बेरोजगारी इतने चरम सीमा पे नहीं होती। आइए और आगे बात करते हैं पांचवीं योजना की, फिफ्थ योजना की बात कर लेते हैं। पांचवा योजना क्या है, तो पांचवा योजना की समय सीमा थी 1974 से 1978 तक। और ये समय से पहले का हो गया देख ला, समय से पहले जैसे मोरारजी सरकार बनने एक साल पहले खत्म हो गई, एक साल पहले ही खत्म हो गई, क्योंकि मोरारजी सरकार बने वो कहे हम अपने मन से चलाए भैया। तो क्या हुआ, लक्ष्य क्या था इसका, गरीबी निवारण इसका क्या था, लक्ष्य था। इंदिरा गांधी सरकार थी, गरीबी कहें कि गरीबी पहले हटाओ देश से, गरीबी निवारण। और इसी गरीबी निवारण अगर था तो इसमें एक नारा दिया गया था, क्या, गरीबी हटाओ, गरीबी हटाओ का नारा दिया गया। पूछ लिया जाता है किस पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ का नारा दिया गया, तो पांचवी पंचवर्षीय योजना में। एकर मॉडल का रहा भैया, तो मॉडल एक रहा डीपी धर मॉडल, डीपी धर मॉडल। धर पकड़ के, के गरीबी का करा, हटाई दा भैया, धड़ पकड़ के गरीबी का करा, हटाई दा, यह एकर मॉडल था। दर कितना था भैया, कितना हम लक्ष्य बनाए रहली, कितना पाइब, तो चार दशमलव चार परसेंट लक्ष्य बनाए रहली और पौली भैया प्राप्त कितना कैले हली, चार दशमलव नौ परसेंट पाई गई हली। ये लाइन इंपॉर्टेंट, सफल भइल, बात समझ में आ गई। आइए बात करते हैं गरीबी हटावे खातिर इंदिरा गांधी सरकार ने क्या किया था, 20 सूत्रीय, सबसे इंपॉर्टेंट 20 सूत्रीय कार्यक्रम किसने चालू किया गरीबी हटाने के लिए, तो याद रखिएगा ये इंदिरा गांधी सरकार 1975 में, 1975 में। और बात कर लेते हैं क्या हुआ था यहाँ पे, 2 अक्टूबर 1975 को आरआरबी का क्या रीजनल आपका रीजन आपका रीजनल उसके बाद बैंक का क्या हुआ था, गठन हुआ था। रीजनल रूरल बैंक का क्या हुआ था, गठन हुआ था आपके 2 अक्टूबर अठारह उन्नीस सौ पचहत्तर को, रीजनल रूरल बैंक। बात समझ में आया, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक का क्या हुआ था, गठन हुआ था आपसे पूछे तो। और 1977 में काम के बदले अनाज, काम के बदले अनाज कार्यक्रम की क्या हुई थी? अनाज कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी। काम के बदले अनाज कार्यक्रम की क्या हुई? शुरुआत हुई। ये बातें आपको याद रखिएगा। 1977 में एक और आयल हल हो, देखा याद आयल का ना? अरे हाँ देखा, अंत्योदय योजना, अंत्योदय योजना चलल हल। का चलल हल? अंत्योदय योजना चला था कब? 1977 में। बात समझ में आई हो? अंत्योदय योजना यह सब क-, क-, आपका काम के बदले अनाज और ये राशन वासन बंटवारा वटवारा ये सब यह कुल योजना, गरीबी हटाओ भैया, ये योजना चला था। आइए और बात करते हैं। तो ये योजना के बाद समय से पहले बोली खत्म हो गया रहा, तो सरकार ने क्या चलाया? रोलिंग प्लान चलाया। मोरारजी देसाई ने कहा हम 5 साल के एकदम प्लान नहीं बनाए, साल साल का प्लान बनाए। तो 1978 से उन्नीस सौ उन्यासी एक साल, उन्नीस सौ उन्यासी से 1980 एक साल, ये 2 साल इन्होंने 2 ही साल नहीं बोला, फिर उनके सरकारें गिर गई लाल। तो रो-, ये सर कर बनाए और इसी को कहा जाता है रोलिंग, एक कई के रोल कई के रोल रोल कई के रोलिंग प्लान बनाए, और इसी को हिंदी में कही जाला अनवरत योजना, अनवरत योजना कही जाला। पूछ ले इनका जनक का हो, पूछा लाल एनटीपीसीया में न चले लोग, इनके जनक के रहल तो याद रखिएगा इनके जनक होए गुरनार मिडाल, गुरनाल मिडाल इनके का होए, ये जनक होए। भारत में के रहल भैया जनक, तो याद रखिएगा भारत में के जनक इनके रहल, तो भारत में डीडी लकड़वाला, डीडी लकड़वाला। अरे लकड़ी देखा ला लुढ़कल लुढ़कल लई जाला ठेला ठेलत, तो डीडी लकड़वाला इनके का रहल है, जनक रहल है। बात समझ में आया, इनमें कुछ खास बात ना भइल रहल। आइए आगे बात करें, सरकार गिरती चली जा रही थी। हम छठवीं पंचवर्षीय योजना की बात करते हैं, छठवीं पंचवर्षीय योजना की बात करते हैं। 1980 से चला रहा कब तक? 1985। आगे बात करते हैं तो यह बात करी एक एहू के लक्ष्य हुए जो वह क्योंकि इंदिरा गांधी दोबारा पूर्ण बहुमत के साथ सरकार में आ गई, तो रोजगार के साथ, अब रोजगार देबा भाई, रोजगार मिली तब न त गरीबी हटी, रोजगार के साथ गरीबी निवारण, रोजगार देव गरीबी हटी। ठीक है, अगर आपसे पूछ ले मॉडल क्या था इसका, आगत निर्गत मॉडल, आगत निर्गत मॉडल एक रहल। बात समझ में आयल हो, आगत निर्गत मॉडल ही था। और पूछे भैया हमें का का भइल रहा, दर कितना रहा, तो याद रखिएगा लक्ष्य बनाए रहली पाँच दशमलव दुई के, प्राप्त कितना पौले रही भैया, पाँच दशमलव सात पाए रहली। ये लाइन आप याद रखिए। इन्हें का का भइल रहा, तो सबसे पहले 12 जुलाई 1982 को नाबार्ड की क्या हुई, स्थापना हुई थी। नाबार्ड एक बैंक है जो खेती खातिर लोन देला। तो और बात करें उन्नीस सौ बयासी में एग्जिम बैंक आयात निर्यात बैंक का क्या हुआ, गठन हुआ। कहा हुआ EXIM, E X I M, export import bank का क्या हुआ था, गठन हुआ था। एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक का क्या भाई लाल, गठन। और सबसे बड़ी बात 15 अप्रैल 1980 को छः, अब छः बैंक, पहले चौदह भइल रहल, अब छः बैंक का हो गया राष्ट्रीयकरण हो गया रहा। ऐसन बैंक जौने पूंजी आपका दुई सौ करोड़ से का रहल ज़्यादा रहल, जौने बैंक के पूंजी दुई सौ करोड़ से का रहल ज़्यादा रहल, उनके का हो गया राष्ट्रीयकरण हो गया। आई और बात कैली थोड़ा आगे चल करके, तो छठवें पंचवर्षीय योजना में और हाँ रोजगार के बाद भइल तो रोजगार कैसी का हाँ, कुछ बढ़ल, हाँ देखा है यहाँ पे। तो पहला TRYSEM, T R Y S E M, TRYSEM के क्या हुआ, ये कि ट्राइसेम का मतलब होता है भैया कि ग्रामीण जो युवा हैं, ग्रामीण युवा को, युवा को स्वरोजगार, स्वरोजगार समझत है या, अरे मछली पालन, कुक्कुट पालन, ये सब भेड़ पालन हेतु का करेगा प्रशिक्षण। और जब प्रशिक्षण रही है तबन जनी है कि माने कैसी पाल जाला कैसी का होला, तो वही खातिर ट्राइसेम कही गेल हल का ट्राई कही गेल हल कि रोजगार के का करी ट्राई कही जाए वो सीखें कुछ आयल समझ में। और का आयल हो, और एक थी द्वार की योजना आयल हल, W A D W A C R A, हाँ ये शायद देख लिया नहीं सही है यार, का देखबा ग्रामीण महिला खातिर, ग्रामीण महिला खातिर और बच्चे खातिर का रहा उनके स्वास्थ्य के देखभाल करे खातिर आयल रहा। और एक ठीक का आयल रहा R L E G P योजना आयल रहा, ई का रहा ग्रामीण भूमिहीन, जो ग्रामीण भूमिहीन बाटे, ग्रामीण भूमिहीन गारंटी रोजगार गारंटी योजना, रोजगार गारंटी कार्यक्रम। एकर का मतलब हो जेकरे पास जमीन नाई बा गांव में वो भैया का करी ओके खातिर रोजगार देबा, ई काम भइल रहल एमहे। बात समझ में आ गया। ऐसा सतवीं पंचवर्षीय योजना के बात करी आवा सतवीं के, तो 1985 से उन्नीस सौ पचासी पाँच नब्बे, नब्बे तक चला था। ये आपका कौन सा योजना, सतवीं पंचवर्षीय योजना। इन्हें लक्ष्य का रहा भैया, तो याद रखिएगा एक लक्ष्य रहा आधुनिकीकरण, आधुनिक आधुनिकीकरण। काहे आधुनिकीकरण, क्योंकि नया नया प्रधानमंत्री बनल हन, के रहा भैया राजीव गांधी, नौजवान रहल, तो आधुनिकीकरण और आत्मनिर्भरता, आधुनिकीकरण, आत्मनिर्भरता और सामाजिक न्याय, सामाजिक न्याय, ये तीन बातें, आधुनिकीकरण हो जा, स्वयं निर्भर हो जा और समाज में सब बराबर रहे, ये योजना लेके आए थे। ये बात समझ में आ गया। इसका दर कितना था, तो याद रखिएगा इसका दर पाँच दशमलव दो था परसेंट था और प्राप्त कितना किए थे, छः दशमलव एक परसेंट हमने क्या किया था, प्राप्त किया था। और यहीं पे आधुनिकीकरण, आत्मनिर्भर, सामाजिक न्याय कैसी हुई, जब रोजी सबके पास रही, रोटी रही सबके पास, और जब इक्वली रही तो उत्पादक बढ़ी भैया, उत्पादकता, रोजी रोटी उत्पादकता का नारा केमहे दे गेल रहा, यही पंचवर्षीय योजना में दे गेल रहा। बात समझ में आई है। आइए आगे बात करें।
और देखा यही योजना में का भइल रहा, एक थी सेबी सुन ले होबा, बारह अप्रैल, बारह अप्रैल 1988 को SEBI, S E B I, SEBI का फुल फॉर्म होला security exchange board of India, एकर का भइला स्थापना भइल रहा। बात समझ में आया। और बात करी यहीं पे तो याद रखिएगा आपके उन्नीस सौ नवासी अप्रैल में, उन्नीस सौ नवासी अप्रैल में का हो रहा, जवाहर रोजगार योजना, जवाहर रोजगार योजना के का भइल रहा, शुरुआत भइल रहा। गांव में, गांव खरतिन, ग्रामीण खरतिन, गांव में रोजगार मिली। और उन्नीस सौ नवासी अक्टूबर में का चला रहा भैया, तो नेहरू, नेहरू रोजगार योजना कहाँ खरतिन, शहर खरतिन, कि भैया इन इस एकरी योजना के तहत का मिली, सबके रोजगार मिली। और उन्नीस सौ सत्तासी में सबसे बड़ी बात ट्राइफेड, ट्राइफेड की क्या हुई थी, शुरुआत हुई थी। ट्राइफेड का रहल जनजातीय सरकारी विपणन, जनजातीय सहकारी विपणन। अरे जो जनजाति होले जंगल वंगल में घूमते हैं, औषधियों के पेड़ पौधे लाते हैं, शहद लाते हैं, उनको खरीदने वाला, तो जनजातीय सहकारी विपणन की क्या हुई थी, शुरुआत हुई थी इसी में। आइए आगे हम बात करते हैं कुछ और योजनाओं की, कुछ और बात कर लेते हैं इसी बारे में। जैसे हाँ, सबसे बड़ी बात ये उन्नीस सौ पचासी में इंदिरा आवास योजना, इंदिरा आवास योजना की क्या हुई थी, शुरुआत हुई थी। इंदिरा आवास योजना केकरे खरतिन, गांव खरतिन, गांव में सबके पास घर रहे, ई योजना के का भइल रहा, शुरुआत भइल रहा। बात समझ में आ गया। तो आइए आगे बात करते हैं। एकरे बाद योजना विहीन काल आया। योजना विहीन काल आया था। क्यों आया था? क्योंकि भारत इस समय गरीबी अवस्था में डूब गया था, आर्थिक स्थिति बहुत खराब थी। उन्नीस सौ नब्बे से सोना बेच बेच करके भारत के खर्चा चल रहे थे। उन्नीस सौ नब्बे से उन्नीस सौ बानवे तक योजना विहीन काल चली है। अब बात करें योजना विहीन काल की, तो इसमें का, का भइल हो, जेके हम का इसमें का किए थे, आर्थिक सुधार किए थे। का किए थे? आर्थिक सुधार एक थी मेन काम हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे में, आर्थिक सुधार। बात समझ में आ गया। और आर्थिक सुधार को एक नाम और दिया जाता है का, राव सिंह सुधार। राव सिंह सुधार काहे हो? क्योंकि प्रधानमंत्री के रहा नरसिम्हा पी नरसिम्हा राव थे और वित्त मंत्री के रहा मनमोहन सिंह थे। ये पीएम थे और ये फाइनेंस मिनिस्टर वित्त मंत्री थे। ये दोनों जनी मिलके क्या किए, राव सिंह सुधार चलाए, जिससे देश की का जिससे देश में जो गरीबी है वो खत्म हो जाए। सोना बेच बेच के भारत का खर्चा चल रहा था उस समय, तो ये याद रखिएगा। और इसी को ये ये याद रखिएगा, इन्होंने क्या चालू किया, एल पी जी चालू किए। मोस्ट इंपॉर्टेंट, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। मतलब लिबरलाइजेशन का मतलब उदारीकरण, आपका प्राइवेट प्राइवेटाइजेशन का मतलब होता है क्या, निजीकरण, हाँ जी निजीकरण, और ग्लोबलाइजेशन का मतलब वैश्वीकरण। ये योजना आपको इन्होंने लेके आई, उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण कब आई थी, तो योजना विहीन काल में उन्नीस सौ इक्यानवे में। और एक बात यही और भइल रहा, उन्नीस सौ नब्बे में जुलाई में का हो गया SIDBI, S I D B I, small industrial development bank of India की क्या हुई थी, स्थापना हुई थी। आप ये बातें याद रखिएगा। आइए हम आगे बात करते हैं अगले पंचवर्षीय योजना की। अगला पंचवर्षीय योजना हमारा कौन सा है, एक बार देख लें कौन चलत रहा हो। तो हाँ, सतवीं पंचवर्षीय योजना हम पढ़ा दे रही, आवा आठवीं चल जाए, आठवीं पंचवर्षीय योजना आवा। तो आठवीं बात करते हैं, हाँ आठवीं पंचवर्षीय योजना की बात कर लिहल जाए। यही में ई चलल रहा उन्नीस सौ बानवे से संतानवे तक चलल रहा। तो एमहे बात करें, मॉडल सबसे ज़्यादा पूछल जाला एकर, तो याद रखिएगा John W Miller model, John W Miller model ये इसका क्या था, मॉडल था। लक्ष्य का रहल एमहे भैया मानव संसाधन विकास, मानव संसाधन विकास पर क्या दिया गया, बल दिया गया, बल दिया गया। मतलब कि मानव जो इंसान है एम एच आर डी शिक्षित किया जाए, शिक्षित होगा अपने आप वो क्या हो जाएगा, रोजगार खोज लेगा और गरीबी दूर हो जाएगी। इसमें लक्ष्य कितना था, पाँच दशमलव छः था। प्राप्त कितना किए थे भैया, तो याद रखिएगा छः दशमलव आठ हमने प्राप्त किया था। क्लियर हो गया। और बात करते हैं इसी समय क्या स्थापना हुई थी डब्ल्यू टी ओ की, कब स्थापना हुई थी, एक जनवरी, एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को डब्ल्यू टी ओ की क्या हुई स्थापना, और भारत क्या बना इसका सदस्य, भारत सदस्य था इसका। इसी के जैसे ही स्थापना माने स्थापना के समय से जैसे दुर्गा पूजा होला तब केहू मेन मालिक रहा तो वैसे समय मेन मालिक रहा भारत का। बात समझ में आइलो। और बात कर ले यही में एक पॉइंट और, अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में का, अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में का आयल रहा आपका एम डी एम आयल खिचड़िया जो बना था स्कूल में दोपहरवा के, आपका मध्याह्न भोजन योजना चली थी, याद रखिएगा मिड डे मील योजना चली थी अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे यही योजना में। आवा और बात कर लिहल जाए नौवीं पंचवर्षीय योजना के। नौवीं पंचवर्षीय योजना कब से कब चलल, तो उन्नीस सौ संतानवे से लेके दो हज़ार दो तक नौवीं पंचवर्षीय योजना चालू हुई थी। तो एमहे का है भैया, सबसे बात एमहे एकर उद्देश्यवा बहुत ज़्यादा पूछ जाला, तो उद्देश्य के एकर एकर रहा सामाजिक न्याय, सामाजिक न्याय, सामाजिक न्याय के साथ आर्थिक समृद्धि, आर्थिक समृद्धि, समृद्धि है माने बढ़ावा, आर्थिक वृद्धि करा, न्याय है सब लोग बराबर रहें और वृद्धि करा देश के। और इसका दर कितना था तो याद रखिएगा 6.5% एक उद्देश्य था और प्राप्त कितना किए थे, 5.4% हम प्राप्त किए थे। और इनमें सबसे बड़ी बात, सर्व शिक्षा अभियान चालू हुआ। सर्व शिक्षा अभियान चालू कई रहा कब? नवंबर 2000 में। नवंबर 2000 में सर्व शिक्षा अभियान क्या किया गया, चालू किया गया। और का भइल रहा, यानी आपका ये प्रधानमंत्री ग्राम सड़क, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क विकास योजना की क्या हुई, शुरुआत हुई। बहुत बार आ चुका है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क विकास योजना की शुरुआत कब हुई थी? 25 दिसंबर 2000 को सुशासन दिवस के दिन इसकी क्या हो गई थी, शुरुआत हो गई थी। और इन सड़क की देखभाल के लिए एन एच डी पी की भी क्या हुई, शुरुआत हो गई थी 2000 में। बात सड़कों का जाल बिछ गया था इस समय पूरे भारत में, बात समझ में आ गई। और यही समय का भइल रहा, मई उन्नीस सौ अंठानवे में का भइला, एठी परमाणु परीक्षण भइल रहा। कहाँ परमाणु परीक्षण भइला, ओकर कोडवा कितना रहा पूछ लेला, शक्ति पहला परमाणु परीक्षण उन्नीस सौ चौहत्तर वाला जो भइल रहा ओकर स्माइलिंग बुद्धा रहा, और एकर का है शक्ति अंठानवे, इसका क्या नाम था, ये था। कहाँ भइल रहा, राजस्थान के पोखरण में भइल रहा। और पहला उन्नीस सौ चौहत्तर में भइल रहा। कहाँ भइल रहा उन्नीस सौ चौहत्तर में, वहीं पर पोखरण पर, पोखरण में भइल रहा राजस्थान में। ओकर कोड का रहा स्माइलिंग बुद्धा, दिमागवा में बैठा लिहा, समझ में आई गया। आइए आगे बात करते हैं, नौवीं के बाद अगली पंचवर्षीय योजना आती है दसवीं। आइए दसवीं पंचवर्षीय योजना की बात कर लेते हैं। दसवीं पंचवर्षीय योजना, दसवीं 2002 से 2007 तक दसवीं चला था। बात समझ में आया। इसका लक्ष्य क्या था, उद्देश्य क्या था, सामाजिक न्याय, सामाजिक न्याय व समता के साथ वह का रहा वृद्धि, यह का बा विकास, आर्थिक विकास करे बा, मरहल वृद्धि, नया नया चीज बनावा, या विकास जो बा वो विकास बना, वो ठीक करा और नया बनावा। समझ में आई। दर कितना रहा भैया इस समय, तो 8% लक्ष्य बनाए रहली और 7.6 का के लिए प्राप्त। ये सर्वाधिक है, इससे ज़्यादा कभी प्राप्त नहीं हुआ था, सबसे ज़्यादा दसवीं में प्राप्त भइला। समझ में आई है। एमहे कौन कौन काम भइल रहा, एमहे सबसे बड़ी बात एक ठी योजना आइल रहा हो मनरेगा, नाम सुनले हो बा मनरेगा, वो तो बादे मनौआ पड़ल रहा, लेकिन पहले ओकर नौआ रहा का नरेगा। नरेगा राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम, ये कही जाला NREGA, N R E G A, ठीक है, national rural employment guarantee act, ये योजना आई थी यहाँ पे। अगर आपसे पूछे कहाँ पहली बार लगल रहा, आंध्र प्रदेश में। लागू कब हुआ था? 2006 में। कहाँ पे? अनंतपुर में, आंध्र प्रदेश के अनंतपुर में, आंध्र प्रदेश के अनंतपुर में ये पहली बार लागू किया गया था। और बात कर लेते हैं कब, 2006 में। एक्टवा कब आयल हो? एक्ट कब आया था? 2005 में, लागू भइल 2006 में। और पूरे भारत में कब हो गया रहा? तो कहिया हल्ला कह के 2008 में पूरे भारत में, ठीक बा। और बात किया एक नाम मनरेगा कब हो गया रहा? मनरेगा मतलब आगे महात्मा गांधी रोजगार ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम हो जाई कब? तो कहिया 2 अक्टूबर 2009 के। बात समझ में आई रहा? ये हो गया आपके, आपके ये योजना। आइए बात करते हैं ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना कब से कब तक? 2007 से 2012 तक चला है, ठीक है। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना 2007 से 2012 तक। इसमें क्या है, जौन कुछ बनल बा ओके तीव्र विकास, तीव्र तथा समावेशी विकास इसका लक्ष्य था। तीव्र तथा समावेशी विकास क्या था? इसका लक्ष्य था। इसमें दर कितना था भैया? इसमें दर कितना था? 7%। प्राप्त कितना, सॉरी 9% दर था और प्राप्ति कितना हुए थे? 7.9% क्या किए थे? प्राप्त किए थे। बात समझ में आया? ये बातें आपको याद रखना है। लेकिन बाद में इसे और भी कम किया गया था, वो बाद की चर्चा है, लेकिन अभी के लिए आप याद रखिएगा इतना सा। और बात कर ले इसके बारे में, नहीं दर इतना 7.9, इसका अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग दर था, अगला वाला भी होगा अलग-अलग दर मिलेगा। इसमें क्या योजनाएं थी? 8 IIT, Indian Institute of Technology की क्या की गई कि स्थापना हम 8 आईआईटी की करेंगे। बात समझ में आ गया। आइए और बात करते हैं बारहवीं पंचवर्षीय योजना की। बारहवीं पंचवर्षीय योजना की बात कर लेते हैं तो जो बारहवीं पंचवर्षीय योजना बा ये क्या हुआ था इसमें भाई साहब, इसका लक्ष्य क्या था? तीव्रतर, तीव्रतर संपोषणीय, जौन पुराना बहुक बनावा तीव्र करा, और अधिक समावेशी विकास, और अधिक समावेशी विकास, ये आप याद रखिएगा। ये कब से कब तक चली थी? 2012 से 2017 तक चली थी। बात समझ में आया? तीव्रतर संपोषणीय और अधिक समावेशी विकास याद रखिएगा। इनमें अलग-अलग क्षेत्र का अलग-अलग क्या था? विकास था। बात समझ में आई? तो आवा देख ली जीडीपी में कितना योगदान रहा, 8.2% का। खेती बाड़ी से कितना, खेती बाड़ी से कितना लक्ष्य रखे लाला, 4% प्राप्त किए। उद्योग से कितना लक्ष्य रखे, 8.1% रखे थे। सेवा क्षेत्र से कितना रखे थे, 9.1%। ये पूछा जाता है।
बात समझ में आया? तो ये आपको चार पॉइंट ध्यान रखनी है इस योजना से। जीडीपी में आठ दशमलव दो, कृषि से चार दशमलव चार परसेंट, उद्योग से आठ, सेवा से नौ दशमलव एक परसेंट। ये रहा टोटल बारह के बारह पंचवर्षीय योजना। मेहनत पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, धन्यवाद दोस्तों।